नमस्कार खबर मदर प्रदेश के खायसकार कम विशेश चर्चाम में आज हमार साथ मौजूद हैं तेजाजी नगर थाना प्रभारी आड़ी कानवासर नए तरीके से पूरे तरीके से सेटव जमाया जा रहा है जिसमें चूंकि पुलिस का कारे बहुत बढ़ गया है कमिशनरी के बाद से, पूर में पुलिस के पास अपराद नियंतरण के लिए जो प्रतिनात्मा कारवाई या मुख्य रूप से जो प्रतिनात्मा कारवाई होती थी वो कारवाई मात्र नियाले में इस्तगासा या जिलाबदर या इने से प्रस्तूत करने तक की रहती थी उसके बाद की कारवाई पुलिस की नहीं होती थी जिसके कारण समय पर बाउंडोबर की कारवाई नहीं होने के कारण कई बार अपरात पर नियंतर ठीक तरीके से नहीं किया जाता था उसी के उसमें कमिशनरी लागू होने का जो सबसे बड़ा बेनेफिट है वो आम जनता को मिलना है क्योंकि आम जनता अपरात से सबसे ज़्यादा पीडित आम जनता है और छोटी छोटी जो क्राइम से संबंदी नौन कोगनेज़ेवल अफेंस से संबंदी जो शिकायते होती थी उसमें पुलिस सीधे कोई कारवाई नहीं कर पाती थी आज हम उसमें इस तरह की कारवाई इस तरह का जो कारे करते हैं गलत तरीके से लोगों को अनावश्यक परिशान करने के लिए कानून से खेलने की कोशिस करते थे उन पर जब प्रतिवंदात्मक कारवाई हम करेंगे और समय पर जब बाउंड ओवर होंगे और बाउंड ओवर में उनको एक वार्निंग मिलती है कि आपने अगर इस साओधी में कोई अप्राइम किया है तो आपके विरुद ये कारवाई की जाएगी तो इस तरह कि जो बाउंड ओवर का उलंगन करेंगे तो छे महीने एक साल के लिए जब बाउंड ओवर होंगे और इस बीच में उन्होंने अगर फिर कोई घटना उसी तरह की रिपीट कर दिया अनने कोई घटना करी तो ऐसे समय में पुलिस उनके खिलाब 122 की कारवाई करेगी और उसमें कमिशनरी में अधिकार रहेंगे कि वो जो है नियत समय के लिए या तो उनकी संपत्ती जब थोगी या फिर जो है वो जेल जाएंगे तो इस तरह है कि जा अधिकार पुलिस को मिले हैं इस कमिशनरी में जो मिले हैं वरिष्ट अधिकारियों को तो इसका सही तरीके से जब कारवाई की जाएगी तो निश्चित रूप से अपराद में बहुत नियंतरन होगा यह जैसे छोटे-छोटे अपराद हैं शराप पीकर उपद्राव करना, बात-विबात करना, तेजगाने बजाना, अनावश्यक लोगों को तंग करना यह जो छोटी-छोटी चीजे हैं जिससे लोग आमजन परशान रहते थे और पुलिस से अपेक्षा करते थे कि इसमें कड़ी कारवाई हो और पुलिस उस समय नहीं कर पाती लेकिन अब जो है, पुलिस सार्थक कारवाई करेगी और ऐसे लोगों पर अच्छा सिकंजा कसा जाएगा कि इस तरह के घटाएं जो है, वो करने के पहले दस बार सोचेंगे। होने वाले हैं, उसके पहले हम लोगों ने पूरी तैयारी कर लिए जो इस तरह के उपदरवी हैं, उनको चिनिज बीट कांस्टेवल के माद्यम से, बीट स्टाफ और बीट अधिकारियों के माद्यम से, उनके लिस्टिंग कर लिए, सूची बना लिए, कि कौन लोगों का क प्रादिक रिकारडर किस पर किस तरह की प्रतिन दात्मा कारवाई किस लेवल की की जाना है, और ऐसे लोगों पर किस तरीके से नियंतरन किया जाए, इसकी पूरी सूची तैयार कर लिए, और बहुत जल्दी जो है, इन पर कारवाई की जाएगी, चूकि अभी कमिशनेरी लागू ही है, और सेट अप जमने में हर नए सिस्टम, क्योंकि एक बहुत बड़ा सिस्टम रहता है, इसको लागू होने में कुछ समय रहता है, यह बीच का संक्रमन का आल है, और बहुत जल्द जो है, जनता को बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, और पुलि है, उसके लिए ठीक है, लेकिन अभी फिलाल जो है, यह संक्रमन काल है, जिसमें बड़ी विवस्था लागू करने में कुछ समय लगता है. संपत्ती संबंदी हो, उनको लेकिसा किस तरह के निराकरण का प्लान किया है? संपत्ती संबंदी में ततकाल पुलिस जो है, जब हम निश्चित रूफ से जो छोटे-छोटे क्राइम है, जिसमें पुलिस को बहुत लंबा समय अपना देना पड़ता है, और इस तरह के क्राइम के कारण हम अन्य मामलों पर कम ध्यान दे पाते हैं, क्योंकि हमारे पास का कारे का बोज रहता है, निश्चित रूफ से जब प्रतिन्दात्मा कारवाई सार्थक होगी, तो निश्चित रूफ से पुलिस इस तरह के मामलों पर ज़्यादा समय दे पाएगी और कारगर कारवाई कर पाएगी. सार, निश्चित रूफ पर एक दोर पुलिस इभागने भी देखा, जब कोरोना संक्रमन का दूसरा फेज था, बड़ी संक्या में पुलिस करमी भी संक्रमी थे, तियाज नगर थाने में भी संक्रमी थे, लेकिन जो होंसला था पुलिस करमी को वो कम नहीं हुआ, लगातार संक्रमन के बीच में पुलिसिंग लाइन ओर्डर का पालन कराने के साथ ही, एक सामजिक साहू करता है कि बात भी सामने ही, तवाम क्योंकि आपका बाइपास लगता है, बड़ी संक्या में आपके माध्यम से, आपकी टीम के माध्यम से आम जनता की साहता भी की गई, उसे कह पुलिस की चवी में सुधार आया, वो काफी अच्छी चवी है, आम जनता पुलिस पे भरोसा करती है, क्या लगता है, पुलिस कमिशनरी के बाद वो भरोसा और आम जनता का बढ़ेगा? निशित रूप से जब हम कोई अच्छा कारे करते हैं और अच्छा रिजल्ट देते हैं, कई बार हम अच्छा कारे करते हैं, लेकिन अच्छा रिजल्ट नहीं होने के कारण भी आम जनता में वो विस्वास पैदा नहीं कर पाते हैं, जो जिसके हम हगदार हैं, तो अब जो मीडिया है और भी लोग हैं जो इसमें सपोर्ट करेंगे वो निश्यत रूप से जो है अपरादियों पर नियंतरन करेंगे तो उसका लाब सब को होगा निश्यत रूप से प्रत्यक व्यक्ति को जब अपराद नियंतरन होता तो प्रत्यक व्यक्ति को उसका फाइदा मिलत निश्य तोर पर हम भी आपसे अपिल करते हैं कि पुलीस प्रशासन अपना काम करता है, वहीं आम जंता की सयोग की अपेक्षा भी करता है, आप यदि थाने तक आते हैं तो निश्य तोर पर आपकी शिकायतों का निवारणों का, केमरा परसन, गोल्डी के साथ जतेन ठाकूर खबर मदरप्रदेश शिंदोर